हेलो दोस्तो वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल आई टी आ इलेक्ट्रीशन में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो के टॉपिक है कुछ महत्पूर्ण वैदितिक पत तो आज हम इनके बारे में जानेंगे जो कुछ इस तरह से हैं बिद्दुत बाहगबल, विभाव, विवमांतर, टर्मिनल बोल्टेज, बोल्टेज ड्रॉफ, वैदितिक कार और वैदितिक सक्ती दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले, यदि आप चैनल में नए हैं तो सस्क्राइब कर लीजिए और वैल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए तो चलिए सुरू करते हैं हमारा पहला टॉपिक है बिद्धुत बाहकबल दोस्तो बिद्धुत बाहकबल क्या होता है कि किसी चालक तार में जैसे ये चालक हो गया, चालक तार हो गया उसके एक सीरे से ये एक सीरा हो गया, ये दूसरा सीरा हो गया इसके एक सिरे से दूसरे सिरे तक धारा को लाने में जो बल लगता है जो फोर्स लगता है वो हमारा बिद्धुदबाहगवल कहलाता है इलेक्ट्रो मोट्यू फोर्स कहलाता है इसको इसे प्रदर्शित करते हैं और इसका जो मात्रक है वो बोल्ट हो जाता है इसका मात्रक बोल्ट हो जाता है जिसे हम भी से प्रदर्शित करते हैं तो हमारा दूसरा है विभव दोस्तों जो विभव है विभव की definition क्या हो जाएगी कि किसी इकाई आवेश को किसी इकाई आवेश को अनंत से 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 विद्धु छेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कारे लगता है वो हमारा विभौ कहलाता है फिर हमारा है टर्मिनल बोल्टेज दोस्तों टर्मिनल बोल्टेज क्या हो जाएगा? नहीं स्वरी विववांतर विववांतर में क्या होगा कि जब किसी चालक में से जैसे कि ये हमारा चालक हो गया जब किसी चालक में से विद्दुद्धारा प्रवाहित होती है जब किसी चालक में से विद्दुद्धारा प्रवाहित होती है तो उसके दोनों सीरों के बीच कुछ विवों का अंतर पैदा हो जाता है कुछ विवों का अंतर पैदा हो जाता है जो कि विवों अंतर कहलाता है जो क्या कहलाता है दोस्तों विवों अंतर कहलाता है कि जब किसी चालक में से विद्दृधर प्रवाहित की जाती है प्रवाहित होती है तो उसके सीरों के विवों में कुछ अंतर पैदा आ जाता है कुछ अंतर पैदा हो जाता है विवों में विवों में कुछ अंतर पैदा हो जाता है जो की विवांतर कहलाता है इसका प्रतीक भी होगा भी से दरस आते हैं विवांतर को भी से दरस आते हैं और जो मात्रक है वो बोल्ट होता है जो मात्रक है वो बोल्ट होता है हमारा तीसरा है टर्मिनल वोल्टेज बस्तो टर्मिनल वोल्टेज वो होता है टर्मिनल पर उपलब्द वोल्टेज जैसे कोई टर्मिनल हो गया टर्मिनल टर्मिनल पर अपूर सप्लाई स्रोथ से सप्ला सर्स से जो जो बिधुद हैं यहां आती जो बोल्तेज यहां आती है units of लबद होती है वह हमारी टर्मिंटल बॉल्ठेज कहले किया कहलाती है किसी परिपग्ठ में किसी परिपग्त में जैसे यह बारिपग्त हो गया और जैसे चालक किसी परिपत के चालक में जो बोल्टेज का वे होता है क्या होता है दोस्तों जो बोल्टेज की खफत होती है वे होती है लॉस होती है जो बोल्टेज की लॉस होती है वो हमारा बोल्टेज ड्राफ कहलाता है बोल्टेज ड्राफ कहलाता है दोस्तों इसको आई आर ड्राफ भी बोलते हैं हमारा अगला है वैदुतिक कार इसमें क्या होता है कि किसी बिद्दुत परिपत में बिद्दुत बाहक वल दौरा किसी बिद्दुत परिपत में बिद्दुत बाहक वल दौरा जैसे एक बिंदु हो गया दूसरा बिंदु हो गया विद्दुद वाहग बल दौर विद्दुद वाहग बल क्या है एक फोर्स है एक ताकत है जो की धारा को प्रवाहित करती है तो विद्दुद वाहग बल दौर क्या होता है कि एक इलेक्टरान को एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक लाने में जो कारे करता है कारे वरावर क इलेक्टरान को एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक लाने में जो कारे लगता है जो विद्धु वाली इलेक्टरान को यहां तक लाने में जो कारे करता है वो हमारा वैद्धुतिक कारे कहलाता है दोस्तो हमारा अगला है वैदतिक सक्ती वैदतिक सक्ती इसमें क्या होता है कि किसी वैदतिक उपकरण की कार करने की जो दर होती है सक्ती को मतलब पावर इसको हम पीसे दर साते हैं कार करने की जो दर होती है उसको हम वैदतिक सक्ती बोलते हैं तो इसके कुछ formule वी आते हैं, जो कुछ है, इस तरह से हैं, जैसे कि कि दूस्तों क्या होता है इसमें कि जो वीभा होता है कारवटा आवेश हम को कार एक मान चाहिए तो कार वरावर हो जाएगा, वीभा गुड़े आवेश और आवेस वरावर क्या होता है धारा गुड़े समय तो कारे बरावर क्या हो जाएगा पीवाव गुड़े आई गुड़े वो भी गुड़े आई गुड़े टी तो हम यहां इसका मान रख देंगे कारे का भी गुड़े आई गुड़े टी बाई टी, टी से टी कैंसल पी बरावर भी आई दोस्तो इसका एक और फार्मूला होता है जो होता है भी बरावर क्या होता है आर आई तो आई बरावर क्या हो जाएगा भी अपान आर तो इसका एक न्यू फार्मूला आजाएगा भी बरावर P वरावर B square upon R ये इसका दूसरा फार्मूला हो जाएगा दोस्तों इसका एक और फार्मूला होता है P वरावर B का मान हम यहां रख देंगे तो I square into R हो जाएगा तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद